रायपुर से हड़ताल पर बैठे Corna Warriors का बड़ा बयान। हिंसा का मार्ग चुनो और नक्सली बनो, नक्सली बनकर सरेंडर करो, सरकार नौकरी देगी। Corna Warriors बनो, बेरोजगारी मिलेगी। तीस दिनों से जारी है Corna Warriors की हड़ताल। तो वॉरियर्स ने बड़ा बयान दिया है और कहा, हिंसा का मार्ग चुनो और नक्सली बनो।
इस वक्त हम मौजूद हैं राजधानी रायपुर के बूढ़ा तालाब धरना स्थल पे, जहां ये कोरोना योद्धा हैं जो पिछले 30 दिनों से अपनी एक सूत्री मांग सेवा काल को आगे बढ़ाने को लेकर लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और अपनी बातों को आ, सरकार तक पहुंचाने के लिए तमाम प्रयास किए हैं। और News24 ने इनकी खबरों को प्रमुखता से दिखाया, जिसके बाद कमेटी गठित कर दी गई है। कमेटी गठित करने के बाद भी इनका धरना प्रदर्शन जारी है और इसी बीच बेहद ही चिंताजनक जो बयान सामने आया है, इन्होंने जो बयान जारी किया है उसमें कि हम हिंसा के मार्ग में जाने को मजबूर हो रहे हैं और जो रोजगार नहीं मिलने की वजह से जो बस्तर के युवा हैं वो नक्सल के रास्ता चुन रहे हैं। देखिए हाल बेहाल है और ये लोग लगातार अपनी मांगों को लेकर आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। बड़ा सवाल ये है कि हाल में ही औसत जारी किया गया है बेरोजगारी को लेकर। आ, पूरे देश के स्थिति यह है कि 6.7% है, लेकिन Chattisgarh का 3.7%।
देखिए, ये आंकड़ा सिर्फ जो दिखाने के लिए है, अगर वास्तव में अगर प्रदेश की हालात जो जो आंकड़ा दिखाएं उसके रहता अनुरूप रहता तो देखिए आज Corna Warriors जिनको देवदूत कहा गया है और प्रदेश में भी वर्तमान के जिनकी प्रदेश क्या पूरे देश का पूरे विश्व में जिनकी जरूरत है वो आज यहाँ पर धरना बैठे हैं। इससे बड़ी कितनी विडंबना होगी। तो सरकार जो आंकड़े की बात कही जा रही है वो तो आंकड़ा पूरा गलत का गलत आंकड़ा है, वो पूरा एक कहा जाए तो फर्जी आंकड़ा है। जो हिंसा का मार्ग चुनता है, जो नक्सली बनता है, लोगों को परेशान करता है, देश पूरे प्रदेश में एक तांडव मचाता है, उसको आप जब वो आत्मसमर्पण करता है तो आप उसको नौकरी देते हो, उसको प्रोत्साहन राशि देते हो। तो जो कोरोना योद्धा हैं उसी प्रदेश के हैं, उसी बस्तर के हैं, जिन्होंने सेवा का मार्ग चुना, लोगों की सेवाएं की।
तो देखिए हालात ऐसा है कि बीती ताही विस्तार दे, मतलब स्थिति ये है कि काम निकल गया तो उसके बाद इनको छोड़ दिया जाए। अब ये लोग का कहना है कि कमेटी पे भरोसा नहीं है, सरकार पे है। अगर सरकार चाह है तो सीधा हमको आदेश कॉपी दे, तभी हम धरना यहाँ से ख़त्म करेंगे, नहीं तो जब तक आदेश नहीं मिलती यहाँ पे धरना जारी रहेगा। फिर आज हड़ताल का तीसवा दिन है। अब देखना यह होगा कि सरकार आगे इनके लिए क्या फैसला लेती है या कमेटी के रिपोर्ट पर ही निर्भर रहती है। कैमरामैन नागलकर के साथ सत्या राजपूत।